पीलीभीत सदर कोतवाली क्षेत्र के गांव चंदोई निवासी जियाउद्दीन का 14 वर्षीय पुत्र हमजा फिरोज स्थानीय हाफिज अहमद खां स्कूल में कक्षा 8 का छात्र है। मंगलवार की रात करीब 7:30 बजे वह कमले चौराहा स्थित मदरसे से कोचिंग कर घर लौट रहा था। तभी खकरा पुल के पास ईको कार में सवार चार लोगों ने अपहरण कर लिया। बदमाश उसे लेकर रेलवे स्टेशन के नजदीक पहुंचे। इसी बीच चारों बदमाश कार से नीचे उतरकर कुछ दूर बातें करने लगे। तभी उसने शोर मचा दिया, जिससे आसपास के लोग दौड़े और वह लोग उन्हें देखकर वहां पर उसको छोड़कर फरार हो गए। बाद में उसने घटना की सूचना परिजनों को दी। परिवार वालों ने रात को सदर कोतवाली पुलिस को सूचना दी। फिलहाल पुलिस मामले की छानबीन कर रही है।
क्या नाम है आपका बेटा?
हमज़ा फ़िरोज़।
हमसा कहाँ से अपहरण करके ले गए थे? कौन लोग थे? काय में डाल के ले गए थे आपको?
मैं मदरसे से 7:30 बजे निकला था, छुट्टी हो गई थी। मैं पुल पे जा रहा था तो 2-3 दिन से मैं वही ईको कार देख रहा था और आज जो है वहाँ पर देख लिया था मुझे और मेरे ऊपर काला कपड़ा ढका और जो है मुझे गाड़ी में बिठा के और नकटे दाने की तरफ ले गए थे।
फिर कहाँ छोड़ा, कैसे बचे आप वहाँ से, कैसे छूट के आए उनके?
मैं वहाँ पर गया था, स्टेशन बीच बीच में छोड़ा था, मतलब कपड़ा हटाया था और स्टेशन की तरफ ले गए थे और वो कार खड़ी करके और उन्होंने पूछा था कि तुम्हारा नाम क्या है, मैंने कहा हमज़ा फ़िरोज़।
हाँ,
वो बोले तुम्हारे पापा का नाम, मैंने कहा ज़ियाउद्दीन फ़िरोज़। तो बोले कि जो है अपने पापा का नंबर बताओ, तो मैंने नंबर बताया ही नहीं। उनके हाथ में रिवॉल्वर थी तो सर पे रख दी। बोले कि जो है आप बता रहे हैं नहीं, तो मैंने कहा मैं तो नहीं बताऊंगा। तो फिर उन्होंने 2-3 थप्पड़ मार दिए।
फिर कैसे छूट के आए उनके वहाँ से आप?
फिर वो पता नहीं ट्रेन देखने के लिए गए थे और कुछ लोग पीछे से आ रहे थे, तो मैंने उन्हें इशारा करा तो उन्होंने अद्धा मार के शीशे में से हाथ डाल के लॉक खोल दिया था। तो अभी मैं निकल गया था।
कितने लोग थे वहाँ?
2 लोग थे, एक उनके साथ में बच्चा था, एक आदमी थे।
सर क्या घटना हो गई थी, क्या मामला था, आप क्या प्रयास?
एक 13 साल का बच्चा मदरसे से पढ़ करके अपने गांव जा रहा था। पड़ोस में एकदम शहर से जुड़ा हुआ चदोई गांव है। रास्ते में जो है चार लोग इको वैन से थे, उन्होंने उसको पकड़ लिया और उसका मुंह बांध दिया। उसको ले गए स्टेशन की तरफ, गाड़ी खड़ी करके, फोर व्हीलर गाड़ी खड़ी करके वो गए थे स्टेशन पर। इस बीच में बच्चा चिल्लाया, किसी ने ईंटे से उसका शीशा तोड़ दिया, बच्चा निकल के भाग लिया। पुलिस को सूचना मिली, तत्काल पुलिस पहुंची, उसकी बरामदगी की। अब मुकदमा लिख करके अभियुक्तों के बारे में पूरी जानकारी की जा रही है।